Yes, we are live now. Hello friends, this is Himanshi and welcome to Let's Learn. तो आज बात करेंगे सात दिन में हम कैसे 120 प्लस स्कोर कर पाए या एटलीस्ट पेपर में पास हो पाए, जो कि CTET का एग्जाम है अभी, और सात ही दिन आपके पास हैं, जिनका भी फर्स्ट डे को एग्जाम है 28 को, और जिनके आप बाद में भी शिफ्ट्स हैं वो भी इस सेशन को ज़रूर ध्यान से देखेंगे, क्योंकि CTET में आपका कंपटीशन सिर्फ आपसे है और किसी से भी नहीं है। मतलब कोई मेरिट नहीं बनती आपको, सिर्फ डेढ़ सौ में से ये पांच सब्जेक्ट हैं, अगर आप पेपर टू में जा रहे हैं तो तीन इनमें से कॉमन है, चार सब्जेक्ट हो जाएंगे पेपर टू में, और डेढ़ सौ में से नब्बे नंबर आपको लेकर के आने हैं अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं, अदरवाइज एटी टू अगर आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो उस केस में ऐसा नहीं है कि आपको कोई मेरिट में आना है। तो पहली बात तो ये समझनी है कि आपका कंपटीशन सिर्फ आपसे है, कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ढाई घंटा पूरा आपके पास है, यानी समय की कोई कमी नहीं है। दूसरा, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। कुछ कुछ बातें लिख लेते हैं, लिख के ज़्यादा याद रहती है ना, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि एग्जाम आखिर चाहता क्या है हमसे। डरने की बजाय कोई इतनी भारी बात नहीं है, इतनी मुश्किल बात नहीं है। आपसे पहले भी अगर आप अपने आसपास फीडबैक लेंगे तो let's learn से लोगों ने पढ़ा है हफ्ते भर, ऐसे ऐसे भी खतरनाक लोग हैं, बस क्या ही कहें, उससे भी कम समय में मैराथन्स देखे हैं, नोट्स पढ़े हैं। देखते हैं, अगर हम बात करें तो दो तरह के लोग हैं इस टाइम पे। अगर हम लर्नर्स की बात करें, जो लोग एस्पिरेंट्स हैं, जो लोग एस्पायर कर रहे हैं, इस एग्जाम को देने जा रहे हैं, तो वो दो ही तरह के हैं, या तो आप पुराने ओल्ड स्टूडेंट हैं या फिर आप नए लर्नर हैं, यानी जिन्होंने नई तैयारी अभी शुरू की है। दो ही तरह के लोग हैं, जिन्होंने उठाई नहीं होगी पेपर पेंसिल और जो पहले से पढ़ रहे हैं। जो पहले से पढ़ रहे हैं, डर उनको भी लग रहा है इस टाइम पे, डर आपको भी लगेगा अगर आप नया पढ़ रहे हैं तो। तो डर खत्म करने का एक तो तरीका यह है कि डेढ़ सौ नंबर का पेपर है, 150 मार्क्स, ढाई घंटा आपके पास है, यानी डेढ़ सौ ही मिनट है। नो नेगेटिव मार्किंग, यानी नेगेटिव मार्किंग जैसी कोई चीज़ नहीं है, कंपटीशन जैसी, मेरिट जैसी कोई चीज़ नहीं है, यानी क्वालिफाई करना है हमें, नब्बे नंबर लेकर के आ रहे आने हैं सिक्सटी परसेंट। तो अगर आप प्रोबेबिलिटी के हिसाब से भी पेपर अच्छे से सॉल्व करके आएंगे, थोड़ा अपना कॉमन सेंस भी इस्तेमाल करके, और जो बातें अभी हम कर रहे हैं, तो पेपर रुक नहीं सकता, है ना। 120 प्लस लाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इवन अभी भी आज के बैच में भी, केवीएस में भी, मतलब मुझे तो इतने सारे लर्नर्स हैं, मैं ट्रैक भी नहीं कर पाती हूँ। कोई एक सौ चौंतीस बता रहा है अपने नंबर, कोई एक सौ छत्तीस बता रहा है, है ना। तो ये बहुत कॉमन है। हमारे लर्नर्स एक सौ तैंतालीस तक नंबर जो है पहले लेकर के आए हैं। ये आपको दुखी नहीं करने की बात है, ये इंस्पायर करने की बात है। ऑनलाइन में भी एक सौ अड़तीस तक जाता है स्कोर। तो अगर आप पहले से पढ़ रहे हैं तो क्या करना है, दो तीन चीजें हैं। जैसे अगर आप पहले से पढ़ रहे हैं तो आपको पीवाईक्यूज एनालाइज करके या सिलेबस को एनालाइज करके कमजोर आप कहाँ हैं वो देखना है, और अपनी टेस्ट सीरीज वगैरह जो आप लगा रहे हैं लगाते रहेंगे। बैचेस में भी बीस टेस्ट सीरीज अगर आपको फ्री मिली है। अगर हम नए लोगों की बात करें तो उनको भी दो तीन ही काम करना है, बहुत ज्यादा टेंशन लेनी नहीं है। क्या करेंगे, एक तो सिंपल है, दो तरह के लोग हैं जो वीडियोस देख लेते हैं आसानी से और कुछ लोग हैं जो पढ़ लेते हैं आसानी से। तो ये नोट्स हैं, ये ईवीएस वाले नोट्स हैं, बाकी तीन सब्जेक्ट के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, फ्री नोट्स हैं ये, इसके लिए आपको कुछ पे नहीं करना है। और इस टाइम पे आप नोट्स से कंसाइज वे में पढ़ सकते हैं। मतलब ये भी मुझे लग रहा है कितना तीस पेज के ये नोट्स हैं, बाकी पेज भी, बाकी नोट्स के भी जो है यही स्थिति है, कोई बीस पेज के नोट्स हैं, कोई आपके चालीस से सैंतालीस पेज के नोट्स हैं सीडीपी के। तीन सब्जेक्ट मैं आपको दे चुकी हूँ। तो सबसे पहले तो एक काम करना है कि ये नोट्स रीड आउट कर लेने हैं, क्योंकि और इनको मल्टीपल टाइम्स रिवाइज जरूर कर लेना है। नोट्स की पहली शर्त ये होती है, नोट्स तब कहलाएंगे वो जब कंसाइज हों, है ना, संक्षिप्त हों अगर। तो अगर हम कहें कि एक तो ये नोट्स संक्षिप्त हैं, ठीक है। अब इस टाइम पे आप कोई नई किताब, कोई नए नोट्स लेने मत जाइएगा। रीजन ये नहीं है कि वो खराब होंगे या वो काम के नहीं होंगे, सिलेबस तो भर भर के पूरा मिल जाएगा आपको हर जगह पे, बट आप 50 पेज पढ़ रहे हैं उसमें से 25 क्वेश्चन आ रहे हैं, या फिर आप 500 पेज पढ़ रहे हैं उसमें से 20 क्वेश्चन या 25 क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इस टाइम पे समझदारी यही है कि हम कंसाइज पढ़ें। अगर आपके किसी दोस्त ने नोट्स बनाए हुए हैं, नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन में फ्री नोट्स हैं, कुछ 10 लाख से ऊपर लोग इनको डाउनलोड कर, डाउनलोड कर चुके हैं। क्योंकि नोट्स जब आप पढ़ेंगे तो दिमाग में चीजें जाएंगी। अगर आपको लगे कि इस बीच वीडियो देखने की जरूरत है, बिल्कुल आपको कुछ नहीं आता, समझ में ही नहीं आता पढ़ के भी, तो उस केस में फिर आप फाइव मैराथन सेशंस देख सकते हैं। और अभी कल से ही, मोस्ट प्रोबेबली कल से आने वाले समय में अगले नेक्स्ट वन वीक के अंदर अलग अलग सब्जेक्ट के मैराथन्स आपको मिल जाएंगे। सीडीपी के मैराथन मैंने साढ़े आठ घंटे इस बार सीडीपी पढ़ाया है चार सेशंस में, और क्योंकि इस बार थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल और किया है इन्होंने, अदरवाइज सिलेबस चेंज नहीं हुआ। अगर आप एनसीईआरटी की समरी देख रहे हैं चैनल पे, प्रीवियस मैराथन देख रहे हैं, सब कुछ सेम है, ठीक। तो एक तो ये करना है कि पांच मैराथन देख लेनी है। कहाँ देखेंगे ये मैराथन? अगेन चैनल पे ही देखेंगे। Let's learn यहाँ पे आप जुड़े हुए हैं, पॉपुलर लाइव सेक्शन में जाएंगे और पॉपुलर मैराथन में जाएंगे, है ना। एक ये कुछ एक करोड़ व्यूज के आसपास इस पे हो चुके हैं, जो सीडीपी वाली भी है सिर्फ चार घंटे के, ये भी आप देख लेंगे, पच्चीस प्लस नंबर आज भी आपके आ जाएंगे। हालांकि ये एक साल पुराना सेशन है फिर भी, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो अगेन सेम है, ठीक। तो ये आप देख सकते हैं। इसके अलावा पियाजे वाइगोत्स्की किसी को मतलब अलग अलग से भी टॉपिक पढ़ने तो भी सब कुछ कराया हुआ है, नहीं तो ये पांच मैराथन देखेंगे, हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, ईवीएस और आपका सीडीपी। तो ये जरूर देख लेनी है अगर आपके पास समय है। नहीं है तो सिर्फ आज से और एग्जाम तक जो चैनल पे हो उतना देख लीजिएगा कि आपको लगता है भाई लाइव ही अटेंड कर पाओगे, अब रिकॉर्डेड वीडियोस या पुराने वीडियोस क्या ही देखें, है ना। तो ये एक करोड़ लोग टीचिंग एग्जाम्स में देख सकते हैं, ये अपने आप में ताज्जुब की बात रही है, क्योंकि ऐसा कभी पहले हुआ नहीं है और आज तक भी अभी तक हो नहीं पाया है। तो अगर हम बात करें तो ये कंसाइज यानी नोट्स को पढ़ लेना है। तीन सब्जेक्ट के नोट्स, हिंदी के, इंग्लिश के और सीडीपी के, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक आपके पास है, डाउनलोड करिए, फ्री डाउनलोड करना है, किसी को एक रुपया नहीं देना इस चीज़ के लिए। दूसरा ये ईवीएस के नोट्स और मैथ्स पेडागॉजी के नोट्स अगले दो से तीन दिन में आपके पास आ जाएंगे। ये आप मल्टीपल टाइम्स पढ़िए क्योंकि काम की चीज़ें हैं, जितना दिमाग में फिट हो जाएंगी उतना बेहतर है, ठीक। एक तो बात ये हो गई। दूसरा अगेन टेंशन लेनी नहीं है, क्यों? क्योंकि ऐसा तो है नहीं पहली बार ऑनलाइन एग्जाम होने जा रहा है। अब आपको पता है अट्ठाईस से अगर पेपर स्टार्ट है आपका, admit cards, pre admit cards basically आपके पास आ ही चुके हैं। लास्ट ईयर भी यही हुआ था। ऑनलाइन एग्जाम में ये लोग पहले प्री admit card देते हैं, बाद में फाइनल admit card देते हैं आपके दो दिन पहले पेपर से। तो एक हफ्ते पहले आपको ये पता चल जाएगा आपका एग्जाम है कहाँ, मतलब किस शहर में है। तो वो आप अगर आपका वो प्री admit card भी डाउनलोड नहीं हुआ, इसका मतलब पेपर आपका बाद वाली शिफ्ट में है। तो जिनका एग्जाम अभी अट्ठाईस से ही है वो बिल्कुल सतर्क होकर पढ़ेंगे।
कुछ और टॉपिक्स हैं जो मैंने आपको बताए थे। ये डेढ़ सौ नंबर के जो पांच सब्जेक्ट थे, इनमें तीन सब्जेक्ट पेपर वन के लिए भी कॉमन है, पेपर टू के लिए भी। हिंदी भी तीस नंबर की, इंग्लिश भी, चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागॉजी भी, ये तीनों तो कॉमन ही है, यानी नाइन्टी मार्क्स कॉमन है। तो एसएसटी या साइंस और मैथ्स जिनका है वो क्या करेंगे, सिर्फ प्रीवियस ईयर का थोड़ा सहारा ले लेंगे, अदरवाइज इन तीन सब्जेक्ट को बहुत अच्छा करना है, बाकी दो को एवरेज भी कर लोगे तो चल जाएगा। पेपर टू की मैं बात कर रही हूँ। पेपर वन में अगर हम बात करें तो ये तीनों के नोट्स आपको मिल चुके हैं नब्बे नंबर के, अगर मैं कहूँ, ठीक, ये पढ़ लेने हैं। वीडियोस आपके पास हैं, अभी लाइव सेशंस चलेंगे पेपर तक, क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कराए हैं भरपूर, ऑनलाइन वाले भी प्रैक्टिस कराए हैं, कर रहे हैं, ठीक। अगर हम बात कर रहे हैं मैथ्स की, एनवायरमेंटल स्टडीज़ की, एनसीईआरटी की समरी है जो हम अभी मैराथन में करने भी वाले हैं दोबारा से भी, क्योंकि थोड़ा सा नए वे में करेंगे जो नए क्वेश्चंस के साथ। अगर हम बात कर रहे हैं सीडीपी, इंग्लिश और हिंदी की, देखिए अगर सीडीपी आपका अच्छा है, हिंदी इंग्लिश पे फर्क पड़ता है, और कोई भी एक लैंग्वेज की पेडागॉजी आपने अच्छी कर ली है तो दूसरी लैंग्वेज की पेडागॉजी ऑटोमेटिकली बेहतर हो जाती है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि कौन सी चीज़ों पे सबसे पहले फोकस करें। सबसे पहले सीडीपी, हिंदी, इंग्लिश, ईवीएस, ये आपको जरूर जितना हो सके, और इस टाइम पे व्याकरण पढ़ने नहीं बैठ जाना है, इस टाइम पे पैसेज पे आप ध्यान दे सकते हो थोड़ा सा, कि तीन चार पैसेज, ज्यादा नहीं, तीन चार पैसेज उठाइए सिर्फ प्रीवियस ईयर से जो ऑनलाइन वाले पेपर हुए हैं, तीन से चार पैसेज करिए, उससे आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कि चीजें पूछी किस तरह से जा रही हैं। कोई डिटेल्ड ग्रामर आपसे नहीं पूछी जाती, बिल्कुल बेसिक दो तीन क्वेश्चन होते हैं, उसके लिए अब आप व्याकरण पढ़ने नहीं बैठेंगे अगर आपने अभी तैयारी शुरू की है। पहले से तैयारी शुरू की है तो आपको तो क्या ही टेंशन है, आप तो जो मर्जी करिए अभी, है ना। और ये एक छोटी सी बात हो गई नोट्स, ये मैराथन सेशन, और आज से मतलब कल से ही एग्जाम तक जो भी होने वाला है वो सब डेली एक ही क्लास होगी आपकी, चाहे वो थोड़ी बड़ी हो छोटी हो, उसको आपको अटेंड करना है। रात को नौ बजे हम सेशन रखते ही हैं। तो ये छोटी छोटी सी बातें थी दो तीन जो आपके साथ करनी थी, और ये कुछ दस घंटे प्लस की मैराथन है, वो आप देख सकते हैं। थोड़ा स्पीड पे भी देखेंगे तो पाँच घंटे में देख लेंगे अगर आपको ज़्यादा ही समझने में तकलीफ है, अदरवाइज नोट्स पढ़ के आपको समझ में आ जाएगा। बहुत ही कंसाइज वे में चीज़ें गिवन है। तो दो चीज़ों पे अभी भी हम फोकस कर सकते हैं। एक तो ये कि अगर आप कहीं टेस्ट सीरीज वगैरह लगा रहे हैं, मान लीजिए करियर विल पे भी लगा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा स्कोर को लेके बॉदर इस टाइम पे नहीं होना, है ना। जो लोग नए तैयारी शुरू कर रहे हैं वो तो सिर्फ जो टेस्ट सीरीज है वो इसीलिए टेस्ट दे रहे हैं कि बस उनको पता हो कि ऑनलाइन पेपर कैसे अटेम्प्ट करेंगे, और जो पुराने लोग हैं उनका स्कोर पे थोड़ा ध्यान हो सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लेनी इस स्कोर को लेकर के। इससे ज़्यादा स्कोर आ जाता है जनरली जब आप फाइनली जाते हैं पेपर देने, है ना। बहुत सारे लर्नर्स का यही एक्सपीरियंस है। तो स्कोर को लेकर टेंशन नहीं देनी, टेस्ट सीरीज इसलिए दे रहे हैं ताकि ऑनलाइन पेपर अटेम्प्ट करने में दिक्कत ना हो, और बहुत ज़्यादा भी नहीं देनी। अगर आप बिल्कुल नई तैयारी शुरू कर रहे हैं, दो तीन टेस्ट भी देंगे आपको समझ में आ जाएगा। इतना कोई ऐसा नहीं है स्थिति कि आप पढ़ के समझ पा रहे हैं और पेपर में वहाँ पे क्लिक नहीं कर पाएंगे, बहुत बड़ी समस्या नहीं है। बेसिक दो तीन टेस्ट सीरीज आपको लगा लेनी है, या दो तीन टेस्ट लगा लेना है, टेस्ट सीरीज भी क्या, ठीक है। तो ये एक बेसिक सी बात हुई। और इसके अलावा इसके अलावा आपका जो ये कुछ टॉपिक्स थे, अगर आपको लगता है कि सबसे ज़्यादा स्कोरिंग कौन से टॉपिक्स हैं, यही टॉपिक्स हैं, सारे सब्जेक्ट्स में यही टॉपिक्स स्कोरिंग है अगर हम देखें, क्योंकि लैंग्वेज स्किल्स, लैंग्वेज एक्विजिशन ये दोनों में आएगा हिंदी इंग्लिश में, ये तीनों ही टॉपिक्स ऐसे हैं जो सीडीपी में भी आएंगे, हिंदी में भी आएंगे, इंग्लिश में भी आएंगे, इवन ये सारे टॉपिक्स ही। एनईपी आपका लगभग पूछा हुआ है बहुत इस बार, इंक्लूसिव एजुकेशन पांच नंबर में अकेला टॉपिक है, ये सब कराया भी हुआ है अगर आप lets learn पे सर्च करें तो। ये थोड़े सा इन, इन बेसिक्स ही है, ऐसा नहीं है कोई रॉकेट साइंस तो है नहीं कि जो पहले हुआ है वही अब नहीं हो सकता। तो आपके ऊपर है कि आप नोट्स से शुरुआत करना चाह रहे हैं, तो अगर आप नोट्स से शुरुआत करना चाहते हैं, आपको नोट्स अच्छे से समझ में आते हैं, कम टाइम में पढ़ लेते हैं, तो आप नोट्स पढ़ लीजिए, ठीक। अगर आपको वीडियो देख के ही समझ में आता है तो आप मैराथन सेशंस देख लीजिए, दोनों कर सकते हैं, बहुत अच्छा, क्योंकि किए जा सकते हैं इस समय पे, इतना समय हमारे पास है, ठीक। साथ में जो लोग पहले से तैयारी कर रहे हैं या प्रीवियस ईयर जरूर देखने हैं, प्रीवियस ईयर जरूर देखने हैं, वैसे तो नोट्स में भी कुछ क्वेश्चंस इंक्लूडेड हैं, प्रीवियस ईयर जरूर देख लेने हैं। जिनके नंबर कम आ रहे हैं तो वो ये देखिए किस सेक्शन में कम आ रहे हैं नंबर, है ना। तीन सेक्शन में नंबर कम नहीं आने देने हैं, वो है सीडीपी, हिंदी और इंग्लिश, इन तीनों में नंबर कम नहीं आने चाहिए, ये स्कोरिंग है। बाकी दोनों में आप अपने, जैसे मैथ्स में कुछ लोग नेचुरली कमजोर हैं यदि, तो अब एकदम से तो बढ़ नहीं जाएंगे, पेडागॉजी का मैराथन देखेंगे और पेडागॉजी सेक्शन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो ये छोटी छोटी बातें हैं, कल नौ बजे मिलेंगे और नौ बजे से अपना सेशन जो है वो कंटिन्यू करेंगे। टेंशन लेनी नहीं है, पेपर एक बार देखे देख लो, उस टाइम पे दिमाग में ये नहीं रखना कि अगला अटेम्प्ट देखेंगे, उस अगले अटेम्प्ट के चक्कर में इस बार लोग केवीएस नहीं दे पा रहे हैं, है ना। तो अगर आप थोड़ी सी मेहनत अब से कर लेंगे एग्जाम तक, तो क्या पता आपका एग्जाम अभी और बीस दिन बाद हो, पंद्रह दिन बाद हो, या फिर सात दिन बाद भी है, तब भी अगर इतना सब जो बात हो रही है सिर्फ नोट्स ही पढ़ लें और प्रीवियस ईयर जो लगाने हैं आप प्रैक्टिस कर लें चैनल पे आकर के, छह सौ क्वेश्चंस तो सीडीपी के नए कराए हुए हैं ऑनलाइन, तो उस केस में उतना भी आप कर लेते हैं तो पेपर निकल जाएगा। तो अभी ये सोच के कि क्या करना है, क्या होगा कि नहीं होगा, या पहले ही हार मान लेने से अच्छा है कि आप पढ़ लीजिए, पेपर देके आ जाइए, ऑटोमेटिकली हो जाएंगी चीजें इतना करने पे। अगर आप नोट्स या मैराथन सेशन देख ले रहे हैं और नौ बजे रात को आ जा रहे हैं बस यहाँ पे, उतना भी काम हो जाएगा आपका। और अगेन जब भी आप पेडागॉजिकल क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, सिंपल अपना एक ही फंडा है कि बच्चे को एक्टिव रखना है, ये मूल मंत्र है जो हम lets learn पे डिस्कस करते ही हैं। बच्चे को क्या रखना है, एक्टिव रखना है, बच्चा सक्रिय होना चाहिए, मीनिंगफुल होनी चाहिए लर्निंग, अर्थपूर्ण होनी चाहिए, लाइफ से रिलेटेड होनी चाहिए। तो बच्चा एक्टिव रखना है हर एक ऑप्शन में, जब भी बात किसकी हो रही है, पेडागॉजिकल क्वेश्चन की हो रही है। और पेडागॉजी 90 प्लस मार्क्स की है आपके पेपर में, क्यों? क्योंकि ईवीएस में भी पंद्रह नंबर की है, मैथ्स में भी पंद्रह नंबर की है, हिंदी इंग्लिश में भी पंद्रह पंद्रह नंबर की है, सीडीपी अपने आप में तीस नंबर की है। तो अगर आपकी पेडागॉजी स्ट्रांग है तो उस केस में आप पेपर को तो ले जाएंगे निकाल करके। चलिए कोई और बात हो आप कमेंट्स में पूछ लीजिएगा, कल नौ बजे पढ़ाई करेंगे और समझेंगे क्या चीजें हो सकती हैं। टेक।